अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट वासिफ अली और आप देख रहे हैं crictales यूट्यूब चैनल। सीरीज़ है पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की, दो मैचेस ऑलरेडी हो चुके हैं और पाकिस्तान की टीम फुल ऑन हमें डोमिनेंट दिखाई दी है इस सीरीज़ के अंदर। पहला मैच अट्ठासी रनों से जीता, दूसरा मैच अड़तीस रनों से जीता। बाबर आजम और हारिस रऊफ अब तक के हीरो बने हुए हैं टीम पाकिस्तान के। यहाँ पर बाबर आजम की लाजवाब सेंचुरी हमें देखने को मिली दूसरे मैच के अंदर और अब बारी है सीरीज़ के तीसरे टी ट्वेंटी मैच की। और इस वीडियो के अंदर आप जानेंगे ये मैच कब, कहाँ और कितने बजे होना है, दोनों टीम्स की PLAYING 11 क्या रहने वाली है, टीम के अंदर क्या तब्दीलियां होंगी, साथ में PITCH और वेदर की कंडीशंस क्या रहेंगी, आईसीसी रैंकिंग भी हम आपको बताएंगे और LIVE STREAMING की डिटेल्स भी जो हैं वो आपके साथ शेयर की जाएंगी। तो हर किस्म की इंफॉर्मेशन जानने के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। आप वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करते हुए हमें बताइएगा कि क्या पाकिस्तान की टीम सीरीज़ को जीत पाएगी या फिर कुछ वेट करना पड़ेगा, न्यूजीलैंड की टीम कमबैक करेगी इस तीसरे मैच को जीतने के बाद। इस हवाले से हमें दीजिएगा आप बता। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर बात की जाए दोस्तों इस मैच की, तो ये मुकाबला इन दोनों ही टीम्स के दरमियान खेला जाएगा सत्रह अप्रैल मंडे वाले दिन रात नौ बजे पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक और साढ़े नौ बजे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक गद्दाफी स्टेडियम लाहौर से ये मैच खेला जाएगा। और लाहौर का ये लास्ट मुकाबला है। इसके बाद जो हमें मैचेस हैं वो पिंडी में शिफ्ट होते हुए दिखाई देंगे। यहाँ पर दो टी ट्वेंटी और दो वनडे मैचेस खेले जाएंगे और लास्ट के तीन मैचेस जो हैं वो कराची में होने हैं और वहाँ पर तीन वनडे मैचेस की सीरीज़ जो है वो दोस्तों खेली जाएगी। तो ये दूसरे मैच का टाइमिंग शेड्यूल हर चीज़ है। इसके बाद अगर बात की जाए यहाँ पर PITCH और वेदर के हवाले से, तो दोस्तों PITCH की रिपोर्ट हम आपके साथ शेयर कर देते हैं। गद्दाफी स्टेडियम की बारिश होने के चांसेस की जहां तक बात रही तो बारिश के जो चांसेस हैं आप देख सकते हैं कि बिल्कुल ना होने के बराबर हैं और यहां पर हमें मैच जो है वो पूरा होते हुए दिखाई देगा बिना किसी दिक्कत के। बात रही विकेट की, तो इस विकेट के ऊपर जो है वो पेस बॉलर्स को मदद मिलती है। लगभग सौ के आसपास विकेटें पेस बॉलर्स ने जो ले रखी हैं यहाँ पर गद्दाफी स्टेडियम में, तो यकीनी तौर पर देखा जा सकता है कि पेस बॉलर्स को यहाँ पर मदद मिलेगी। और इसके अलावा अगर बात की जाए एवरेज पहली इनिंग्स के स्कोर की तो वो एक सौ साठ के आसपास का एवरेज, सेकंड इनिंग्स के स्कोर की बात की जाए तो वो एक सौ तिरपन के आसपास का है। और यहाँ पर जो भी कप्तान टॉस को जीतेंगे तीसरे मैच के अंदर भी वो बैटिंग करने का ही फैसला लेंगे, भले वो पाकिस्तान के कप्तान हों भले वो न्यूजीलैंड के कप्तान हों, जो भी कप्तान टॉस को जीतेंगे वो बैटिंग करने का ही फैसला लेंगे, क्योंकि पाकिस्तान की टीम ने जो दो मैचेस जीते हुए हैं वो पहले बैटिंग करते हुए जीते हुए हैं। तो ये PITCH की रिपोर्ट है। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर अगर PLAYING 11 के हवाले से, तो पहले हम आपके साथ न्यूजीलैंड की PLAYING 11 जल्दी जल्दी शेयर कर देते हैं। यहाँ पर न्यूजीलैंड की टीम के अंदर एक दो तब्दीली हो सकती है। टॉम लेथम उनको कैप्टन कर रहे हैं, केन विलियमसन जो है वो दोस्तों अवेलेबल नहीं है। <clears throat> तो इसलिए टॉम लेथम उनको लीड कर रहे हैं और अभी तक अच्छी क्रिकेट नहीं खेली गई। कैप्टन को फ्रंट से लीड करने की ज़रूरत है, लेकिन अभी तक उन्होंने ऐसा किया नहीं है। चैट बॉल्स इनके साथ मिलकर ओपनिंग करेंगे और दोनों ही ओपनर्स दोनों मैचेस के अंदर फेल रहे हैं। काफ़ी स्लो क्रिकेट खेली गई है इनकी तरफ से, तो इनको थोड़ा मोमेंटम जो है वो अपनी टीम को प्रोवाइड करने की ज़रूरत है और अच्छी क्रिकेट खेलते हुए अपनी टीम को आगे लेकर बढ़ने की ज़रूरत है। Will young का नाम हमें देखने को मिल जाएगा। Will young के बाद डैरल मिचेल जो है वो टीम की PLAYING 11 का हिस्सा रहेंगे। As a senior player Will Young और डैरल मिचेल को भी चलना पड़ेगा। मार्क चैंपियन ने अभी तक अच्छी क्रिकेट खेली हुई है, साथ में जिमी नीशम का नाम देखने को मिल जाएगा। रचिन रविंद्रा जो है वो दोस्तों टीम की PLAYING 11 का हिस्सा रहने वाले हैं। एज ए ऑलराउंडर प्लेयर हमें ये खेलते हुए दिखाई देंगे। एडम मिलने का टीम के अंदर कमबैक हो सकता है। पहला मैच खेला, काफ़ी महंगे रहे, दूसरे मैच के अंदर ये रेस्ट कर रहे थे और तीसरे मैच के अंदर अब ये वापस आ सकते हैं। साथ में मैट हेनरी जिन्होंने अब तक उम्दा बॉलिंग की हुई है, ये टीम की PLAYING 11 का हिस्सा है। ए सऊदी का नाम हमें देखने को मिल जाएगा और बैन लिस्टर जो है वो दोस्तों टीम की PLAYING 11 का हिस्सा रहने वाले हैं। तो ये टीम न्यूजीलैंड की PLAYING 11 है जो कि हमें खेलते हुए दिखाई देगी। अब हम बात करेंगे यहाँ पर पाकिस्तान की टीम की PLAYING 11 के हवाले से, लेकिन उससे पहले आप सभी दोस्त मिलकर वीडियो को लाइक जल्दी से कर दीजिएगा। तो दोस्तों पाकिस्तान की टीम की PLAYING 11 की अगर बात करें तो एक से दो तब्दीली इस मैच के अंदर हमें देखने को मिल सकती है। फोर्स्ड चेंज जो है वो दोस्तों हमें देखने को मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पर रिजवान की अगर हम बात कर लेते हैं तो रिजवान जो है वो यहाँ पर पहले मैच के अंदर थोड़ी सी तकलीफ़ में हमें दिखाई दिए थे जब वो बैटिंग कर रहे थे और दसवां ओवर चल रहा था और उनके खिलाफ स्टंपिंग की अपील हुई थी जब वो अपनी क्रीज से बाहर निकल कर खेलने के लिए गए थे और कमर में थोड़ी सी तकलीफ़ उन्होंने फील की थी। तो अब देखते हैं कि यहाँ पर टीम मैनेजमेंट का डिसीजन क्या रहता है, क्या वो रिजवान के साथ जाएंगे या फिर या फिर वो मोहम्मद हारिस को टीम के अंदर खिलाने वाले हैं। अगर तो रिजवान फिट हुए तो फिर यकीनी तौर पर रिजवान के साथ ही जाया जाएगा और जी बिल्कुल, क्योंकि सीरीज़ का ये तीसरा और इम्पॉर्टेंट मुकाबला है और अगर पाकिस्तान की टीम इस मैच को जीत लेती है तो इसके बाद फिर टीम के अंदर तब्दीलियां हम देख सकते हैं। उसकी वजह यह है क्योंकि सीरीज़ ऑलरेडी पाकिस्तान अपने नाम कर चुका होगा तो फिर टीम के अंदर कुछ तब्दीलियां हो सकती हैं। लेकिन यहाँ पर अब यही तब्दीली जो है वो दोस्तों नज़र आ रही है, अगर होनी भी हुई तो ये कह लीजिए कि एक चेंज जो है वो पाकिस्तान की ओपनिंग में हमें देखने को मिल सकती है। बाबर आजम जो है वो टीम की PLAYING 11 का हिस्सा रहेंगे। पहले मैच के अंदर सिर्फ नौ रन बनाकर आउट हुए, लेकिन दूसरे मैच के अंदर कमाल कर दिया इन्होंने। आखिरी ओवर के अंदर पंद्रह सोलह रन इनको चाहिए थे अपनी सेंचुरी बनाने के लिए और वहां पर कह लीजिए कि इन्होंने छक्का लगाया, फिर डबल लगाई और उसके बाद दो लगातार चौके लगाकर आखिरी गेंद के ऊपर जब ये सत्तानवे के स्कोर पर मौजूद थे तो चौका लगाकर एक्स्ट्रा कवर के एरिया में अपनी ये सेंचुरी पूरी की, तीसरी सेंचुरी बनाई और पाकिस्तान की तरफ से सबसे ज़्यादा सेंचुरीज बनाने वाले ये प्लेयर बन गए टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट के अंदर। इसके अलावा बाबर आजम ने जो है वो दोस्तों दुनिया क्रिकेट के अंदर जितने भी टी ट्वेंटी प्लेयर्स हैं उन्हें सबसे ज़्यादा दूसरे नंबर पर कह लीजिए कि सेंचुरियाँ बनाई हुई हैं। क्रिस गेल ने बाईस सेंचुरियाँ बना रखी हैं, जबकि बाबर आजम की नौ सेंचुरियाँ हो चुकी हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मतलब टी ट्वेंटी क्रिकेट के अंदर ओवरऑल। तो बाबर आजम टी ट्वेंटी के एक बेहतरीन प्लेयर हैं, ये चीज़ माननी पड़ेगी। तो ये हैं दोस्तों टीम की PLAYING 11 का हिस्सा। जिसके बाद अगर बात की जाए फ़खर जमान की, तो फ़खर जमान का नाम हमें देखने को मिल जाएगा और दूसरे मैच के अंदर ये फेल हो गए थे, आते ही आउट हो गए थे पहली ही गेंद के ऊपर। तो फ़खर जमान जो है वो दोस्तों टीम की PLAYING 11 का हिस्सा रहने वाले हैं। फ़खर जमान के बाद अगर बात की जाए साइम अयूब की, तो साइम अयूब पहले मैच के अंदर सैंतालीस रन बनाए। अच्छा, बहुत ही मज़े की बात यह थी कि पहले मैच के अंदर फ़खर ने भी सैंतालीस बनाए, साइम ने भी सैंतालीस बनाए। दूसरे मैच की बात करें तो दूसरे मैच के अंदर फ़खर ने भी कोई रन नहीं बनाया और साइम अयूब ने भी कोई रन नहीं बनाया। तो ऐसा लग रहा था कि जैसे दोनों ही सलाह करके आए हुए हैं कि हमने कोई भी स्कोर जो है वो, या फिर दोनों ने साथ साथ चलना है। खैर देखते हैं कि तीसरे मुकाबले के अंदर इनकी परफॉर्मेंस कैसी रहती है। शादाब खान का नाम जो है वो हमें देखने को मिल जाएगा। मिडल ऑर्डर के अंदर ये बैटिंग करते हुए हमें दिखाई देने वाले हैं इस मैच के लिए। यहाँ पर इसके बाद अगर बात की जाए दोस्तों टीम के अंदर शामिल अगले प्लेयर की, तो वो रहने वाले हैं इफ्तिखार अहमद। पिछले मैच के अंदर जब पाकिस्तान की टीम ने पे दर पे पाँच से छः रन के अंदर अपनी चार विकेटों को लूज़ कर दिया था, जब निन्यानवे पे रिजवान आउट हुए और उसके बाद पाकिस्तान की टीम के फ़खर जमान, साइम अयूब, जी बिल्कुल इमाद वसीम आउट हो गए थे 105 के स्कोर तक। तो इफ्तिखार आए और इफ्तिखार ने आकर बेहतरीन जो है वो इंटेंट शो की, आते ही छक्का लगाया उन्होंने, तीन छक्के लगाए, एक चौका लगाया उन्होंने और बाबर आजम का भरपूर साथ देते हुए पाकिस्तान की टीम को, जो कि एक वक्त में मुश्किलात का शिकार दिखाई दे रही थी, पाकिस्तान की टीम को एक अच्छे टोटल तक लेकर जाने में इन्होंने एक अहम रोल प्ले किया। तो इफ्तिखार का नाम जो है वो दोस्तों हमें देखने को मिलेगा एज ए ऑलराउंडर प्लेयर, ये टीम की PLAYING 11 का हिस्सा हैं। इमाद वसीम हमें खेलते हुए दिखाई देंगे मिडल ऑर्डर के अंदर, बेहतरीन गेंदबाज और यहाँ पर बैटिंग भी करने की ये काबिलियत रखते हैं। पिछले मैच के अंदर भी इन्होंने एक विकेट ली, उससे पिछले मैच के अंदर इन्होंने दो विकेटें ली और अच्छे कंट्रोल के साथ ये बॉलिंग करते हैं और यहाँ पर कह लीजिए कि इनका नाम हमें देखने को मिलेगा। फ़हीम अशरफ की अगर बात की जाए तो दोस्तों फ़हीम अशरफ जो है वो टीम की PLAYING 11 का जो है वो दोस्तों हिस्सा रहने वाले हैं। फ़हीम अशरफ जो है वो इस मैच के अंदर एज ए ऑलराउंडर प्लेयर हमें खेलते हुए दिखाई देंगे। पिंडी में जब जाएंगे तो देखते हैं कि सिचुएशन क्या रहती है, लेकिन ये है कि लाहौर में फास्ट बॉलर को ज़्यादा मदद मिल रही है, तो इसलिए फ़हीम अशरफ जो है वो दोस्तों खेलते हुए हमें दिखाई देंगे। नवाज इनकी रिप्लेसमेंट के तौर पर बैठे ज़रूर हुए हैं, लेकिन मुझे लग रहा है कि फ़हीम अशरफ ही खेलेंगे इस मैच के अंदर। जबकि तीन मेन फास्ट बॉलर्स की अगर बात कर लेते हैं तो शाहीन आफरीदी जो है वो टीम पाकिस्तान की PLAYING 11 का एज ए स्पीयर हेड जो है वो हिस्सा रहने वाले हैं। अभी तक थोड़ी सी विकेटों की कमी दिखाई ज़रूर दी है, लेकिन उम्मीद करेंगे कि आगे आगे ये रिदम में दिखाई देंगे। अभी भी अच्छे रिदम में है, विकेट उस हिसाब से नहीं ले पा रहे, लेकिन आगे जितने जितने ये मैचेस खेलेंगे, क्योंकि कम बैक कर रहे हैं इंटरनेशनल क्रिकेट के अंदर, तो यकीनी तौर पर ये पाकिस्तान की टीम को फ़ायदा देने वाले हैं। इसके बाद अगर बात की जाए दोस्तों यहाँ पर हारिस रऊफ की, तो अब तक कमाल फॉर्म में ये दिखाई दिए हैं। आठ विकेटें दो मैचेस के अंदर ये आठ विकेटें ले चुके हैं और आउटस्टैंडिंग क्रिकेट जो है वो दोस्तों इनकी तरफ से खेली गई है। तो ये टीम की PLAYING 11 का हिस्सा बनते हुए हमें दिखाई देंगे। जबकि ज़मान खान जो कि पाकिस्तान के लासित मलिंगा आप इनको बोल सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का यॉर्कर लगाते हुए पिछले मैच के अंदर उन्होंने बोल्ड आउट किया था, स्लोअर वन यॉर्कर। इनका बॉलिंग स्टाइल हूबहू लासित मलिंगा जैसा है। और कल हम जब मैच कवर कर रहे थे तो मैं ये बात कर रहा था कि सिर्फ एक ही चीज़ ऐसी है जिसका जिसकी जो है वो दोस्तों कमी है, और वो ये है वो ये है कि यहाँ पर क्या लेके ज़मान ज़मान खान जो है वो उनके बाल वैसे नहीं, अदरवाइज़ वो बिल्कुल जो है वो दोस्तों अच्छे दिखाई दे रहे हैं। तो ये सिचुएशन है दोस्तों। और PLAYING 11 भी हम आपको बता चुके हैं। आईसीसी की रैंकिंग की अगर बात की जाए तो रैंकिंग के हवाले से आपको बताते चले कि पाकिस्तान की टीम इस वक्त नंबर तीन पर मौजूद है, लेकिन पाकिस्तान की टीम अगर कह लीजिए कि यहाँ पर जीत लेती है, इस सीरीज़ को अच्छे मार्जिन से जीत लेती है टीम पाकिस्तान, तो यहाँ पर पाकिस्तान की टीम इस सीरीज़ को अच्छे मार्जिन से जीतने के बाद नंबर दो पर भी जा सकती है। बहरहाल अब देखते हैं कि ऐसा होने वाला है या नहीं होने वाला। चार मैचेस कम अज़ कम जीत लेते हैं तो फिर उनके चांसेस रहेंगे, लेकिन पाँच सिफर से अगर जीत लेती है टीम पाकिस्तान तो फिर उनके पास नंबर दो पर जाने का एक बेहतरीन मौका मौजूद रहने वाला है। तो दोस्तों ये सिचुएशन और ये PLAYING 11 रहेगी टीम पाकिस्तान की। यहाँ पर अब मुकाबला होना है सत्रह अप्रैल मंडे वाले दिन रात नौ बजे पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक। तो आपके ख्याल से जीतेगी कौन सी टीम, ये देना है आपने बता कर देना। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, अपने होस्ट एंड दोस्त वासिफ अली को दीजिएगा इजाज़त। Take care and bye bye.